नमस्कार साथियों, मैं Deepankar Samaddar, चार्टर्ड अकाउंटेंट, आपका दोस्त, एक बार फिर आ गया हूँ एक इम्पोर्टेंट कंसेप्ट को लेकर। लेकिन सबसे पहले मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाना चाहता हूँ जो मैंने एक चर्च में एक फोटो के साथ ये कहानी देखी थी। फोटो में ये दिख रहा था कि समुद्र है, समुद्र के बगल में पूरी रेत है, रेत में दो जन के पैरों के निशान हैं और उसके थोड़ा सा आगे में भगवान जीसस क्राइस्ट और उनके भक्त खड़े हैं और बात कर रहे हैं। क्या बात कर रहे हैं नीचे लिखा हुआ था। उसमें ये लिखा हुआ था, भक्त ने कहा कि भगवान, मैंने अपने जीवन की पूरी यात्रा को अपने समुद्र के किनारे वाले पद चिन्हों से देखा। तो भगवान ने कहा कि तो बताइए उस पर क्या क्या हुआ उसमें। तो बोले कि उसमें मैंने एक इम्पोर्टेंट चीज ध्यान दी, वो ये है कि जब जब मैं मुसीबत में पड़ा ना, तब तक आप चले गए, मुझे अकेले उसका सामना करना पड़ा। तो भगवान ने बोला, अच्छा ऐसा कैसे आप ये तय कर सकते हो कि मैं चला गया? बोले कि आप ध्यान से देखिएगा, जब जब मैं मुसीबत में पड़ा ना, तब तक सिर्फ एक एक ही सेट ऑफ पैरों के निशान थे, दूसरे पैरों के निशान गायब थे। इससे प्रूफ होता है कि आप उस समय नहीं थे। तो भगवान ने उसकी तरफ देखा, मुस्कुरा दिए और उन्होंने कहा, बेटा वो जो मुसीबत के समय में सिंगल पैरों पैरों के जोड़ों के निशान दिख रहे हैं ना, वो मेरे हैं, तुम्हारे नहीं। मैंने वो सारी मुसीबतों के समय तुमको अपने गोद पे उठाया और उठाकर पूरा उस मुसीबत से पार लगाया। तो भक्त वापस उनके पैर में आ गए और उन्होंने उससे माफी मांगी। यहाँ पर समझने और बोलने वाली बात यह है कि हमको रियलाइज होना चाहिए कि क्या चीज हमारे लिए है और हम हमारे काम कौन आ रहा है, कौन कौन सी इंफॉर्मेशन हमको पता रहनी चाहिए। अदरवाइज ऐसा हो सकता है कि जीवन भर कोई किसी को गलत समझ रहा हो, कहीं पर भी कोई इंफॉर्मेशन की गड़बड़ी हम हमको एक बहुत बड़ी गलतफहमी में डाल सकती है। मैं बोलना चाहता हूं income tax डिपार्टमेंट के संबंध में, क्योंकि अगर हमने कोई भी इंफॉर्मेशन को गलत समझा या फिर कोई गलत ट्रीटमेंट किया, कुछ जहां tax audit होना चाहिए वहां पर नहीं किया, या ऐसा कोई भी गड़बड़ी किया, तो उन लोग गलत समझ लेंगे और वो वो भगवान नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि वो कुछ भी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ हमारे नहीं जानने की गलती के कारण है। दोस्तों, एक सबसे आज के डेट में रिलेवेंट इंफॉर्मेशन ये है कि tax audit किसको किसको कराना पड़ता है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि tax audit का ड्यू डेट थर्टी सितंबर दो हज़ार अठारह है। तब तक के सारे tax audit कंप्लीट होने, तो हमको tax audit किसको किसको कराना पड़ेगा इस चीज को पॉइंट वाइज समझते हैं। सबसे पहला, ऐसा कोई कंसर्न जिसके ऊपर चौवालीस एडी एप्लीकेबल हो सकता है और उसने चौवालीस एडी ऑप्ट किया है, याद रखना ऑप्ट किया है। चौवालीस एडी ऑप्ट करना या नहीं करना हमारी चॉइस है। तो चौवालीस एडी जिसने भी ऑप्ट किया होगा उसके लिए tax audit कराने के लिए मिनिमम टर्नओवर की जरूरत है दो करोड़ से ऊपर अगर होता है। अगर उनका टर्नओवर दो करोड़ से ज्यादा है तो उनको tax audit कराने की जरूरत पड़ेगी। ऐसा कोई कंसर्न जो चौवालीस एडी ऑप्ट नहीं करता या फिर उनके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होता तो उनके लिए टर्नओवर क्राइटेरिया क्राइटेरिया सिर्फ एक करोड़ रुपए से ऊपर है। इसका मतलब अगर एक करोड़ से ऊपर का टर्नओवर है तो उसको tax audit कराना पड़ेगा। कब? जब वो चौवालीस एडी ऑप्ट नहीं करता या तो उसको एप्लीकेबल नहीं होता। दूसरी चीज, प्रोफेशनल्स लोगों के लिए अगर कोई भी प्रोफेशनल है तो section चौवालीस A D A उनके लिए एप्लीकेबल होता है। section चौवालीस A D A ये कहता है कि अगर किसी प्रोफेशनल, इस प्रोफेशनल का मतलब बता दूं स्पेसिफाइड प्रोफेशनल जो कि income tax act में स्पेसिफाइड है, वैसे प्रोफेशनल्स अगर उनका टर्नओवर पचास लाख से ऊपर है तो उनको पक्का tax audit कराने की जरूरत पड़ेगी। लेकिन अगर उनका टर्नओवर पचास लाख से नीचे है तो कब tax audit कराना पड़ेगा ये मैं बताता हूं। अगर उनका टर्नओवर पचास लाख से नीचे है तो उस टर्नओवर के पचास परसेंट से कम अगर प्रॉफिट शो करता है तो tax audit कराना पड़ेगा, अगर उससे ज्यादा शो करता है तो tax audit नहीं कराना पड़ेगा। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट था। तीसरा चीज, section चौवालीस एडी हो चाहे section चौवालीस एई हो, एई ट्रांसपोर्टेशन वाला, या चौवालीस डबल बी हो या चौवालीस ट्रिपल बी हो, ये चारों जो सेक्शन है चौवालीस एडी, चौवालीस एई, चौवालीस डबल बी और चौवालीस ट्रिपल बी, ये चारों प्रिजम्पटिव टैक्सेशन के सेक्शंस हैं जिसपे स्पेसिफाइड परसेंटेज टर्नओवर के ऊपर अगर वो प्रॉफिट शो करता है या उस परसेंटेज से ज्यादा शो करता है तो फिर उसको tax audit नहीं कराना पड़ेगा, अगर उससे कम शो करता है तो tax audit कराना पड़ेगा, राइट। तो एक बार फिर से मैं आराम से रिवाइज करता हूं कि मैंने क्या क्या बोला कि tax audit किन के लिए एप्लीकेबल है। सबसे पहला, जिसको section चौवालीस एडी एप्लीकेबल है और उसने ऑप्ट किया है तो उनके लिए दो करोड़ से ज्यादा टर्नओवर होने पर ही tax audit कराना पड़ेगा, और अगर दो करोड़ से कम टर्नओवर है तो उस केस में वो मिनिमम परसेंटेज जो है ना वो क्राइटेरिया से ज्यादा का प्रॉफिट शो करना पड़ेगा, तो tax audit कराने की जरूरत नहीं है, और अगर उससे कम का शो किया तो tax audit कराना पड़ेगा। दूसरा, प्रोफेशनल्स अगर हैं पचास लाख से ऊपर का टर्नओवर है तो हंड्रेड परसेंट tax audit कराना पड़ेगा, और अगर उसके नीचे टर्नओवर है तो ये देखना पड़ेगा कि जो भी टर्नओवर है उसके पचास परसेंट से कम अगर उसने प्रॉफिट दिखाया तो tax audit कराना पड़ेगा, अगर पचास परसेंट या उससे ज्यादा का प्रॉफिट दिखाया होगा तो tax audit नहीं कराना पड़ेगा। तीसरा, चौवालीस एडी जो मैंने ऑलरेडी बता दिया, चौवालीस ए, चौवालीस डबल बी और चौवालीस ट्रिपल बी, ये चारों प्रिजम्पटिव टैक्सेशन के सेक्शन जिसमें परसेंटेज स्पेसिफाइड रहता है कि टर्नओवर के इतने परसेंटेज तक का अगर प्रॉफिट उन्होंने शो किया है या उससे ज्यादा का किया है तो tax audit की जरूरत नहीं है, अगर उससे कम है तो tax audit कराना पड़ेगा। तो tax audit का ये एकदम सिंपल फंडा है, आप लोग ध्यान रखिएगा। आप लोग tax audit में आते हो कि नहीं आते हो ये जानकारी आपको होना चाहिए। मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता दूं कि स्टैट्यूटरी audit और tax audit ये दोनों डिफरेंट है। स्टैट्यूटरी audit जैसे कंपनी है, कंपनी को स्टैट्यूटरी audit करना ही पड़ेगा क्योंकि वो स्टैट्यूट जो है कंपनीज एक्ट, उसके अगेंस्ट में उसको audit करना है। Tax audit का जो क्राइटेरिया वो एकदम सिंपल है जो मैंने आपको अभी बताया। तो दोस्तों कंप्लायंस पूरा करिएगा। हमारे आगे के वीडियोस कैश ट्रांजैक्शन से रिलेटेड, section 44 एडी को और ज्यादा अच्छे से एक्सप्लेन करने से रिलेटेड और भी काफी सारे टॉपिक्स है जो हमारे क्लाइंट्स ने, हमारे दोस्तों ने हमको बताया है। हम पूरे मन से और आपके जरूरत के हिसाब से हमेशा वीडियोस बनाते रहेंगे। आप जानते हैं कि हमारा ये कमिटमेंट है कि भारत में सारे लोगों को सारे इंफॉर्मेशन, tax, लॉ, अकाउंट्स और भी कोई टॉपिक अगर हमारे क्लाइंट्स को जरूरत है तो उसके हिसाब से हम हमेशा समय पर पहुंचाते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा। आपका कमेंट मुझे बहुत हिम्मत देता है और आपके लिए मैं हमेशा।